नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Satya Gharelu Nuskha में आपका बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, आज हम आपको भटवांस, ये जो आप भटवांस का पौधा देख रहे हैं, इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे, इसके चौंकाने वाले फ़ायदे के बारे में बताएंगे। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट, मेरा एक निवेदन, यदि आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में बने बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो आप पौधा देख रहे हैं ये है भटवांस। फ्रेंड्स, इसे, इसका नाम वज्रदंती भी है। फ्रेंड्स, यह इतना औषधीय गुणों की खान पौधा है कि इसकी आप कितना हो बड़ाई करिए कम है। फ्रेंड्स, इसकी कोमल पत्तियों को आप अगर पीस करके उसका रस निकाल के सुबह में दो चम्मच खाली पेट अगर इसका सेवन करते हैं तो आपको शुगर की जो परेशानी है उससे निजात मिलती है, आपका शुगर लेवल जो है सामान्य होता है। फ्रेंड्स, यदि आपके दांतों में दर्द है तो इसकी कोमल पत्तियों को ऐसे मसल करके आप उसके बीच में पिपरामिंट जो पान में यूज किया जाता है थोड़ी सी मात्रा उसमें मिला के आप जिस दांत में दर्द हो रहा है उस दांत में दबाएं तो आपके दांतों से जो कीड़े हैं वो निकल जाएंगे, मर जाएंगे और आपको दांत दर्द से तुरंत लाभ मिलता है। फ्रेंड्स, अगर आपको पायरिया रोग का जो है परेशानी है तो पायरिया रोग के लिए आप इस वज्रदंती का दातुन करें। इसकी टहनी को तोड़ करके उसकी आप अगर दातुन करते हैं, ब्रश करते हैं तो आपको पायरिया रोग से हमेशा के लिए छुटकारा मिलता है। फ्रेंड्स, यदि आपके सिर में जू हो गए हैं तो इसकी कम से कम दो से तीन पत्तियां लें और एक कप पानी में उबाल करके उस पानी से आप अपने बालों को धोएं तो आपके सिर में जो जू हैं वो मर जाएंगे, निकल जाएंगे। फ्रेंड्स, आज के एपिसोड में मात्र इतना ही। फिर मिलते हैं अगली एपिसोड में। यदि आपको मेरी यह वीडियो और मेरी यह जानकारी पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आप हमेशा स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। इन कामनाओं के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye friends.